वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाईजान क्या हाल है? ठीक है, और सब खैरियत है। अच्छा भाईजान, ये देखें आपके सामने, और मैं आपका दोस्त इमरान भाई Jogi snasi nuskhajat channel की तरफ से ये एक मैं प्रैक्टिकल कर रहा हूँ कलमी शोरे के तेल पे। ठीक है, ये आपके सामने तेल है, बन रहा, शोरा पिघल रहा है, तो ये देख लें क्रिस्टल उसी तरह आपको नज़र आ रहे होंगे। और ये कुछ मेरे पास दवाई पड़ी है, ये देखें जी, ये दवाई है। इस दवाई को मैं इसके ऊपर मारूंगा थोड़ी सी, तो ये आग पे तेल खड़ा हो जाएगा और इसमें हम सिम अल फ़ार को पकाएंगे। ठीक है, सिम अल फ़ार का कोई रिएक्शन नहीं होगा। तो आगे हम देखते हैं, अल्लाह खैर करे, पता चल जाएगा कि ये क्या चीज़ बनती है। जी ये देखें, ये आग पे खड़ा हो गया और अभी मैं इसकी थोड़ी सी आग स्लो करूँगा तो फिर इसमें मैं चुटकी दूँगा। जी ये देखें, ये चुटकी चुटकी दे के जब खड़ा हो जाएगा तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ। ये देख लें जी, अभी देखें ये तेल बन के खड़ा हो चुका है और ये देखें सिम अल फ़ार पड़ा है। और मैं अपने दोस्तों को ये देखें, इसको चेक कर लें जनाब, शोरे ने इसको कुछ नहीं कहा। ठीक है, ये देख लें आपके सामने नज़र आ रहा होगा। सिर्फ थोड़ी सी दवाई डाली है और सिम अल फ़ार इसमें खड़ा हो गया। चेक कर सकते हैं आप, ये भी इसके अंदर मोम ही होगा। ठीक है जी, ये देखें, ये कच्चा न्यूट्रल शोरा है, जिसके साथ ये मैंने अमल किया है और आपके सामने पड़ा है। ये देख लें, इसमें सिमल फार पक रहा है। ठीक है जी, ये आपके सामने है। आ, ये देखें, इसको मैं मोम बना के दिखाता हूँ आपको। ये शोरा मोम इसको कर देगा। इसके बहुत कमालात हैं। ये शोरा जो है इसके बहुत ही कमालात हैं और माशाल्लाह ये बहुत ही अच्छा बनता है। ये आग पे तेल होगा, नीचे जम जाएगा। ठीक है जी, आग पे तेल होगा, नीचे जम जाएगा। ये मैंने नया शोरा बनाया है, ये देख लें सामने आपके। मैं थोड़ी सी इसकी आग और तेज़ करता हूँ ताकि अपना सिमल फार जो है वो इसमें अच्छा पके। जी ये देखें, ये मोम हो गया, चेक कर लें। <clears throat> ये शोरा इस तरह का है, आपके सामने है। माशाल्लाह बहुत कमाल की चीज़ बनाता है ये शोरा। ये पहले वाले शोरे से भी ये बेहतर है शोरा, नेचुरल शोरा, कच्चा शोरा आपके सामने मैंने कायम किया इसको। ठीक है जी, ये देख लें जी। जी अब देखें, ये कच्ची वर्किया है। ठीक है, इस वर्किया को मैं चेक करता हूँ। ये देखें, वर्किया को भी ये कुछ नहीं कहेगा, आपके देखते देखते इसको मोम कर देगा। इसमें थोड़ी सी जो वर्किया का काम है ये प्यार से करने वाला है, ये देखें, क्योंकि वर्किया एक नाजुक चीज़ है। सिंबल फार तो ये आपके सामने पड़ा है मोम बन के, मगर जो जो वर्किया होती है ये वर्किया बहुत आराम से, बहुत तहम्मुल से इसके अंदर पकानी पड़ती है। ये जो मैंने आ, आ, ये ये शोर आपके सामने बनाया मैंने, इसमें थोड़ा सा वर्किया का पकाने का तरीका होता है, नहीं तो इसके अंदर रिएक्शन होगा और वर्किया ख़राब हो जाएगी। ज़्यादा देर इसको नहीं रखना, इस तरह इसको डुब करके ऐसे निकाल लेना।
ये देखें, इधर ही ये कायम हो जाएगी। जी भाईजान, ये देखें, ये अपनी वर्किया है, ऊपर इसके शोरा लगा हुआ है, मगर ये बहुत बेहतरीन वर्किया बन गई है। ठीक है, दूसरा सिम अल्फार तो मैंने अलहदा कर दिया है और इसको आराम से पकाना है। ये जो आज शोरा बनाया है, इस तरह डिप करके इसको निकाल लेना, नहीं तो शोला पकड़ जाएगी। ठीक है, अब मैं इजाज़त चाहता हूँ अपने भाइयों से, आगे फिर मिलेंगे अगली वीडियो के साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़।